નમસ્કાર વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો, કેમ છો? jk Education ચેનલમાં તમારું હાર્દિક સ્વાગત છે. આજે આપણે ધોરણ ચાર વિષય હિન્દી કે જેનું દ્વિતીય સત્રાંત પરીક્ષાનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરીશું, જેના કુલ ગુણ ચાલીસ રહેશે. તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો સોલ્યુશન કરીએ. प्रश्न एक अ, चित्र पहचान कर हिंदी में नाम लिखिए। तो पहले में है, पहले में जो जिसका चित्र है उसका नाम है मोटर कार और दूसरा जो चित्र है उसका नाम है सेब। फिर थर्ड वाले जो चित्र है उसका नाम है खरगोश। फोर वाले चित्रों में जो दिख रहा है उसका नाम है बंदर। फिफ्थ वाले जो चित्र है उसमें आपको दिख रहा है गोबीज। सिक्स वाले चित्र में है चम्मच। प्रश्न एक ब, चित्र के आधार पर वाक्य लिखिए। तो पहले वाले चित्र में पतंग है, तो यह पतंग है और दूसरे वाले उसमें है जिसमें हमें लिखना है कि वह पतंग है। जो दूसरा आपको जो चित्र दिखाई दे रहा है उसमें यह पुस्तक है और जो दूर से हमें दिख रही है वह पुस्तक है जो हमें लिखना है। प्रश्न बे अ, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहलू, हाथी क्या क्या खाता है? उत्तर में आएगा कि हाथी फल और लाडू खाता है। दूसरा वाला, आपके कहाँ कहाँ झूले देखे हैं? तो हमें उत्तर में लिखना है कि मैंने बगीचे में, मेले में, शाला में, झूले में देखे हैं। ત્રીજું, बुढ़िया को सबसे ज़्यादा डर किससे लगता है? उत्तर, बुढ़िया को सबसे ज़्यादा डर टपका से लग, लगता था। चौथू, लाडू कैसे थे? उत्तर, लाडू मीठे और गोल थे। प्रश्न ત્રણ अ, चित्र देखकर चार वाक्य लिखिए। तो वाक्य है कि यह एक बगीचा का चित्र है। बगीचे में बच्चे खेल रहे हैं। बगीचे में पेड़ दिखाई देते हैं। बगीचा शहर के पास के बगीचों में कीड़ा दिखाई देता है।
प्रश्न ત્રણ ब, गिनती को अंकों में लिखिए। विद्यार्थी मित्रों, आपको नीचे दिखाई दे रहा है जो हमें बारह दिखे हैं, जो हमें अंक में लिखने हैं, और दूसरा है पंद्रह, जिसको हमने पंद्रह अंकों में लिखने हैं। प्रश्न ત્રણ क, गिनती को शब्द में लिखिए। तो विद्यार्थी मित्रों, नीचे हमको अंक दिखे हुए हैं तो उनको हमको शब्दों में कन्वर्ट करना है, तो हमें शब्दों में तीन और आठ लिखना है। प्रश्न चार, सूचना के अनुसार कीजिए और शब्दों का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहलू परेशान, तो उसका वाक्य बनेगा कि ज़्यादा गर्मी होने से मैं परेशान हो गया। दूसरा है झंझलाना, तो क्रोधित होना, तो उसका वाक्य ये बनेगा कि अच्छे मार्क्स न आने पर सुरेश का पिता झुंझलाता है। ब, विरुद्धार्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। पहलू आज, तो उसका जवाब आएगा कल, और वाक्य बनेगा कि कल मेरे चाचा घर आए थे। दूसरा हंसना और रोना, तो उसका वाक्य बनेगा छोटे बच्चे को रोना आया। क, लिंग परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए। तो पहला है कि बच्चा खेल रहा है, तो उसका उत्तर आएगा कि बच्ची खेल रहे हैं। सेकंड, घोड़ा दौड़ रहा है, तो घोड़ी दौड़ रही है। प्रश्न पाँच अ, आधे अधूरे वाक्य पूर्ण कीजिए। तो पहले में खाली जगह कौवा है, उसका रंग काला है, तो आएगा आंसर वह। दूसरे वाले में मैं खेल खेल खाली जगह, तो उसका जवाब आएगा रहा हूँ। प्रश्न पाँच ब, किसी एक शब्द पर पाँच चार पांच वाक्य लिखिए। तो हमने लिया है मेरा प्रिय पक्षी, तो मेरा प्रिय पक्षी तोता है। तोता एक बहुत सुंदर पक्षी, उसके पंख हरे रंग के होते हैं, उसकी एक लाल रंग की चोंच होती है, उसकी चोंच मुंडी मुड़ी हुई होती है। तोते की गर्दन पर काले रंग के वृत्त होते हैं। फूल मिल कुल मिलाकर यह एक बेहतर आकर्षक पक्षी होता है। यह दाने, फल, पत्ते, बीज, आम एवं उबले चावल इत्यादि खाता है।
मेरी पाठशाला। मेरे विद्यालय का नाम सांस्कृतिक प्राथमिक शाला है। मेरी शाला सुबह आठ तीस बजे लगती है और दोपहर तीन बजे हमारी छुट्टी होती है। हमारे स्कूल में कुल पंद्रह कमरे हैं। हमारे स्कूल में एक बड़ा मैदान भी है, जिसमें हमें, हम खेलते हैं। हमारे पाठशाला के ठीक सामने एक सुंदर बगीचा है। बगीचे में सुंदर सुंदर फूल खिले हैं। તો વિદ્યાર્થી મિત્રો, તમે આ સોલ્યુશન સાંભળ્યું, જોયું અને સમજ્યા તે બદલ તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર. તેમજ આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો અને દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો. થેન્ક યુ વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો. All the best for your exam.